क्या आप लोगों को आवाज मिल रही है? लगता है आवाज आ रही है। तो circle for boards JEE mains and advance हम लोग लगभग सारा चीज क्लियर कर चुके हैं। लास्ट लेक्चर हमारा बाकी है, लास्ट लेक्चर आपका बाकी है, तो Circle आपका सारा कंप्लीट हो जाएगा। बचेगा क्या? क्वेश्चंस करना हो। क्वेश्चंस कब करेंगे हम लोग? पीवाईक्यू सेशन में क्वेश्चन करेंगे और हम लोग वन शॉट भी लाएंगे क्वेश्चंस का मेंस से पहले। तो आप लोग बस बने रहना है कहां पर, eazily. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूं, आप भी अच्छे होंगे। तो हम लोग Circle का लगभग सारा टॉपिक सारे, चलिए क्वेश्चन आते हैं। मेंस में ज्यादा उतना लेवल नहीं जाता है, मगर Advance में क्वेश्चंस लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। मगर पोल एंड पोलर आपका मेंस में तो कभी क्वेश्चन पूछा नहीं गया उससे, बोर्ड्स में तो हटा दीजिए वो, वो आपका ग्रेजुएशन जब आप जाते हो मैथमेटिक्स में या आगे जाते हो तो उसमें पढ़ना पड़ता है, मगर Advance में कई बार पोल एंड पोलर से क्वेश्चंस आ गए हैं, तो इसीलिए मैं आपको पोल एंड पोलर बता रहा हूं। ज्यादा डीप नहीं जाएंगे हम लोग, ज्यादा अंदर नहीं जाएंगे, मगर कम से कम उसके बारे में जानना जरूरी है, क्योंकि आईआईटी का कोई ठिकाना नहीं, Advance का कोई ठिकाना नहीं, कब क्वेश्चन चिपका दे कोई समझ नहीं है, कोई, कोई पता नहीं है, कोई अता पता नहीं है कब चिपका दे, ठीक है। तो आपको जरूरी है कि पोल एंड पोलर जानना। अब बहुत से लोग बोलेंगे कि ये तो सिलेबस में है ही, आए हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा नया lecture family of circles and pole and polar, यानी हमारा Circle का आखिरी लेक्चर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आखिरी लेक्चर कहां पर भाई साहब? Science eazily चैनल पर। तो सबसे पहले क्या करना है, सब्सक्राइब कर देना है Science Eazily चैनल को, क्योंकि एंड सभी के सभी चीजें और जेई नहीं कि आधा अधूरा कंटेंट सैटरडे में फिर आपके वन शॉट होते हैं, मैराथन सेशंस होते हैं of different chapters, plus questions कराए जा रहे हैं, पीवाईक्यूज कराए जा रहे हैं, और 10 क्वेश्चन दिया था जहां पर 100 क्वेश्चंस 100 कॉन्सेप्ट, यानी पूरा के पूरा कैलकुलस के सारे के सारे चैप्टर्स क्लियर कराए गए थे। वैसे ही हम लोग हमेशा फ्राइडे को पीवाईक्यू डिस्कशन करते हैं। हमारे बहुत से चैप्टर्स क्लियर हो गए हैं for boards, JEE mains and advance, जैसे fundamental mathematics, quadratic equation, sequence series से बढ़ने वाले हैं। इसके बाद मैं आपको ट्रिगो के दो चीजें, तो जो भी इलेवेंथ के अलजेब्रा है एक सीरीज में एक लाइनअप में आपका खत्म हो जाएगा, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा नया लेक्चर कहां पर, Science Eazily चैनल पर, ठीक है। तो सबसे पहले जाके इसको सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि भाई साहब यहीं पर तो आपको मिलेगा सारा के सारा चीज। गुड आफ्टरनून धीरज जी, हेलो कालीन जी, कैसे हैं आप? तो Circle के Advance बिना डायग्राम के या बिना ग्राफ के हर क्वेश्चन में आ जाती हैं। जैसे Advance 18 की बात करूं तो अठारह टू कॉर्ड ड्रॉ करो, लास्ट में आंसर क्या था, एकदम आसान सा, मगर उसने डायग्राम में इतना उलझा दिया कि समझ नहीं आया लोगों को कि आखिर यह है क्या। असल में वो पोल एंड पोलर का आसान क्वेश्चन था, मगर क्या हुआ वो सिलेबस में नहीं था, बहुतों ने किया होगा, बहुतों ने नहीं किया होगा। तो इसीलिए मैं आपको पोल एंड पोलर बता देता हूं, क्योंकि भाई साहब इंपॉर्टेंट है।
इंपॉर्टेंट। तो पहला कॉन्सेप्ट जो हम लोग सीखने वाले हैं वो क्या सीखने वाले हैं? Family of circles. क्या? Family of circle. तो फैमिली ऑफ स्ट्रेट line तो हम पढ़ के आ गए। कैसे भाई फैमिली ऑफ स्ट्रेट line में क्या पढ़ा था हमने? ऐसे स्ट्रेट line जो पास कर रहे होंगे L1 और L2 के इंटरसेक्शन से, वो स्ट्रेट लाइंस की फैमिली को क्या कहते थे हम लोग? इससे रिप्रेजेंट करते थे। L1 plus जो भी लाइंस होगा उसके इस तरीके से। तो फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस हमने पढ़ा था। कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस बन सकते हैं तो देगा, टेंशन देगा, जरूर देगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट कर देते हैं हम लोग अपना फैमिली ऑफ Circles का नया कॉन्सेप्ट। और इसमें फैमिली ऑफ स्ट्रेट line जैसा था वैसी ही बातें होंगी, आपको ज्यादा घबराना नहीं है कि भाई साहब of intersection of two given circles S is equal to 0, S dash is equal to 0 is given by दो Circle है, ठीक है। ये मान लो S is equal to 0 है और ये क्या है S dash is equal to 0। अब दो Circles हमको गिवन है S is equal to 0, S dash is equal to 0। अब इसके इंटरसेक्शन पॉइंट है, मतलब ये, ये पॉइंट से, इस पॉइंट से गुजरता हुआ Circle आएंगे बहुत सा, ऐसा ऐसा Circle होगा, बहुत से Circle होंगे, बताइए बहुत से Circle होंगे, हजारों लाखों Circle होंगे, ठीक है। अब वो Circles क्या आएंगे, जैसे S is equal to 0 और S dash is equal to 0 से इंटरसेक्शन से पास करने वाले जितने Circles होंगे उनको उनको किससे डिनोट करेंगे? Family of Circle से, जिसका इक्वेशन कैसा आएगा? S plus lambda S dash equal to 0। तो जब भी आपसे बोलेगा कि फैमिली ऑफ Circles निकालो passing through the intersection of circle S one is equal to 0 and S two is equal to 0, तो क्या होगा? S one plus lambda S two is equal to 0 is the family of circles, ठीक है। तो जब भी ऐसे बातें होंगी तो हमारे Circles कैसे रिप्रेजेंट होंगे? इससे। तो ये क्या है, इसमें बिलोंग करेगा, जितने भी ये Circles है ना इस फैमिली से बिलोंग करेगा, ठीक है। तो जितने भी Circles होंगे उनका इक्वेशन इस फॉर्म में आएगा। अब आपको जैसा कंडीशन दिया, जैसा Circle मांगा, उसके हिसाब से लैम्डा निकालना है, है कि नहीं। अब lambda not equal to minus one क्यों किया हुआ है सर? अगर लैम्डा माइनस वन हो गया मान लेते हैं, तो एस माइनस क्या हो जाएगा? S dash equal to 0। अब S minus S dash equal to 0 किसका इक्वेशन होता है सर? कॉमन कॉर्ड का। तो क्या कॉमन कॉर्ड निकालना है हमें? नहीं ना, तो कॉमन कॉर्ड नहीं निकालना तो उसका हटाओ, तो कॉमन कॉर्ड निकल जाएगा एस माइनस एस डैश से, तो माइनस वन को बस हटा देना है लैम्डा से, इतना याद रखना है। और जब भी आपको बोले कि equation of family of circle से निकालो और Circles हमको गिवन है S one is equal to 0 and S two is equal to 0, तो जो फैमिली ऑफ Circle का इक्वेशन आएगा वो क्या आएगा? S one plus lambda S two is equal to 0, ठीक। तो इस फॉर्म में आएगा। एक चीज दिखाते हैं आपको, जैसे हम लोगों ने बोल दिया कि भाई दो Circle गिवन है, दो Circle गिवन है, ठीक है, ऐसे दो Circle गिवन है, ठीक है, दो Circle गिवन है, इसको बोल दिया S two is equal to 0 और इसको बोल दिया S one is equal to 0, और बोला कि family of circles passing through the intersection, मतलब कि फैमिली ऑफ Circles क्या हो गया, इन दोनों का फैमिली ऑफ Circle क्या निकलेगा? Circle passing through the intersection. ये तो Circle निकलेंगे ऐसे, देखिए गेंद टाइप का बन रहा है ना, गोल टाइप का, बहुत सारे बन जाएंगे ऐसे ऐसे डिफरेंट डायमीटर्स के, डिफरेंट डायमीटर्स तो नहीं बोल सकते हैं, हाँ डिफरेंट और डिफरेंट आपको क्या बोलते हैं पोजीशंस में बहुत से Circles बन जाएंगे। क्या बनेंगे? बहुत से Circles, ठीक है। जैसे देखिए यहां पर।
एक तो Circle मैंने ऐसे ड्रॉ किया, ठीक, एक Circle मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया, इसी से पास करेगा, इसी से पास करेगा, आगे पीछे ऊपर नीचे करके ऐसे बहुत से family of circles हैं जो इंटरसेक्शन पॉइंट से पास करेंगे। तो जो भी family of circles है वो हमारा ऐसे रिप्रेजेंट होता है, S plus lambda S dash equal to zero. तो जब भी आपको ऐसा कोई बोलेगा कि एक Circle है जो पास कर रहा है दो Circle के इंटरसेक्शन से, तो आप समझ लो कि वहां पे family of circles की बातें हो रही हैं, ठीक है। Hello Shivraj ji, hello Sudha ma'am, कैसी हैं आप? सब बढ़िया? चलिए बढ़िया, चलिए स्टार्ट क्या, आगे चलें, बताइए आगे चलें। चलिए भाई, family of circles यानी फैमिली से इंट्रोडक्शन हो गया, Circle की फैमिली से इंट्रोडक्शन हो चुका है। अब मिलते हैं उसके पापा मम्मी से, ये सबसे मिलते हैं, आगे प्रॉपर्टीज देखते हैं। The equation of family of circle passing through point of intersection of circle S is equal to 0 and L is equal to 0 is S plus lambda L is equal to 0. जैसे अब Circle है, ये Circle है, ये line है, ठीक है, ये L is equal to 0 हो गया और ये क्या है, S is equal to 0। देखो कहाँ जा रहा है ये, ये जा रहा है पटना, ठीक है, इस तरीके से आया। अब जो इन पॉइंट्स पे पास करने वाले जितने भी Circles होंगे, जो भी Circles इनसे पास कर रहे होंगे, देखिए एक Circle क्या होगा, एक Circle ये होगा कि इसको डायमीटर लिए हुए होगा, ये डायमीटर लिए हुए होगा, इस ये दोनों पॉइंट्स क्या होंगे, इसके डायमीटर के एंड पॉइंट्स होंगे। एक Circle क्या होगा, इसका आउटरमोस्ट पॉइंट होगा इधर के साइड, लेफ्ट साइड पॉइंट होगा। एक Circle क्या होगा, राइट मोस्ट पॉइंट होगा। ऐसा करके बहुत से Circles बनेंगे, है कि नहीं बनेंगे? तो जो भी Circles इन दोनों पॉइंट से पास कर रहे हैं, यानी S is equal to 0 और L is equal to 0 के इंटरसेक्शन पॉइंट, यानी दो पॉइंट से पास कर रहे हैं, उनका इक्वेशन किस फॉर्म में आएगा, S plus lambda L is equal to 0। तो जो भी Circles हैं ये सब 1 2 3 ऐसे जो भी Circles हैं ये इस family of circle से बिलोंग करेंगे, यानी S plus lambda L is equal to 0 के फैमिली से बिलोंग करेंगे। अब जैसा आपको गिवन हो प्रॉपर्टी, जैसा आपका कंडीशन गिवन हो, उसके हिसाब से लैम्डा निकालना और Circle निकालना। आगे हम लोग क्वेश्चन बनाएंगे, घबराना नहीं है, हम लोग सारी प्रॉपर्टीज देखेंगे, ठीक है। तो जब भी ऐसी बात होगी तो S plus lambda L is equal to 0, ये होगा family of circles. तो जो भी Circles होंगे इन दोनों पॉइंट से अगर इंटरसेक्शन से पास कर रहे हैं तो S plus lambda L is equal to 0 से बिलोंग करेंगे ही करेंगे, ठीक है, ओके। चलिए चलिए आगे इनके चाचा से मिल लेते हैं, यानी चाचा से इनसे मिल सकते हैं, सबसे मिल लिया, अब इनके चाचा से मिलते हैं। The equation of family of circles passing through two given points A x1 y1 B x2 y2 written in the form S plus lambda L is equal to 0। ठीक है, तो दो गिवन पॉइंट से पास कर रहा है तब इक्वेशन कैसा मेरा आएगा, देखिए क्या बोल रहा है, equation of family circles passing through two given points A x one y one और B x two y two, तब हमारा किस फॉर्म में आएगा, S plus lambda L is equal to 0। यानी हमारे family of circles निकाले हैं जो दो पॉइंट से गुजर रहे हैं, A x one y one और B x two y two से अगर गुजर रहे हैं तो family of circles का फॉर्म किस तरह पर आएगा? S plus lambda L is equal to zero. अब एस क्या है, लैम्डा एल क्या है? सर पहली बात एस क्या है हमारा डायमीटर फॉर्म में। डायमीटर फॉर्म में कैसा आता है? X minus x one, x minus x two plus y minus y one, y plus y minus y two. देखिए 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 देखिए, आप जो है डायमीटर फॉर्म मेरे को तो लगता है भूल चुके हैं, अगर नहीं भूले हैं तो अच्छी बात है, भूल गए हैं कोई बात नहीं, मैं बता देता हूं। X minus x one, x minus x two plus y minus y one, y minus y two is equal to zero. ये क्या होता है? Equation of circle in diameter form, जहां पर एक्स वन और वाई वन क्या है और एक्स टू वाई टू क्या है, डायमीटर के एंड पॉइंट्स। क्या है? डायमीटर के एंड पॉइंट्स। क्या है? डायमीटर के ईपी यानी एंड पॉइंट्स। क्लियर है? क्लियर है गुरुजी? ठीक है। तो अब मेरे को दो पॉइंट्स गिवन है, मैं डायमीटर फॉर्म से पहले लिख लेता हूं एस, एस का फॉर्मूला लिख लेता हूं। तो equation of family of circles passing through दो पॉइंट्स क्या है, A x one y one और B x two y two. तो क्या होगा, अब डायमीटर फॉर्म में Circle का लिख लो equation, x minus x one into x minus x two plus y minus y one, y minus y two plus, अब लैम्डा एल, एल कैसे आएगा यार, एल का क्या होता है, y minus m x, y is equal to m x plus c होता है ना, वैसे ही क्या फॉर्मूला होता है, y माइनस एम एक्स, ऐसे करके हम लोग निकाल सकते हैं। या हम लोगों ने देखा एक चीज कि हमारा क्या होता है, y minus y one is equal to m x minus x one, यही होता है ना स्ट्रेट line का इक्वेशन। अब m कितना आएगा यहां से, y minus y one is equal to m, m की जगह क्या लिख दोगे, m की जगह क्या लिख दोगे, y two minus y one, y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one, यही आएगा ना। इसको वहां पे पुट कर दो तो y minus y one minus y two minus y one upon x two minus x one x minus x one, ये हमारा एल आ गया इज इक्वल टू जीरो। तो यही हमारा इक्वेशन आएगा। ये देख लीजिए, इसको गौर से, इसको नोट कर लीजिए, इसको याद कर लीजिए, इसको दिमाग में रख लीजिए, ठीक है। तो ये किसका फॉर्म आएगा, जब हमारे equation of family of circles पूछेंगे passing through two points A x one y one और B x two y two, जब ऐसे केसेस आए तो हमारा इस टाइप का family of Circle का इक्वेशन आता है। हेलो एस गंभीर जी, ठीक है, ओके। अब एक और प्रॉपर्टीज मैं आपको बताऊंगा जो मैंने यहां पे नहीं लिखवाया है, आपको पॉइंट नहीं दिया है, पर वो भी जानना जरूरी है, ठीक है। ठीक है।
ठीक, एक ये है कि जैसे मान लीजिए कोई Circle है, Circle है, एक line जो है Circle वो एक्स वन वाई वन पे टच कर रहा है। क्या कर रहा है? एक्स वन वाई वन पे टच कर रहा है, ठीक है। अब ऐसे केसेस जब आएँगे तो यहाँ पर भी line और Circle का कहीं पर ना इंटरसेक्शन हो रहा है, पर एक ही पॉइंट पर हो रहा है। तो ऐसा जब भी केस, केस आए तो क्या करना है आपको, equation of family of circle कैसे निकालना है, equation of, equation of family of, family of circles ये कैसे निकालोगे? Equation of family of circles आप लोग निकालोगे, जैसे one one x one y one point दिया हुआ है तो क्या करना है, x minus x one into x minus x one, या एक्स माइनस एक्स वन का होल स्क्वायर लिख लो इसको, ठीक है, एक्स माइनस एक्स वन का whole square plus y minus y one का whole square plus lambda L क्या होगा सर, एल होगा y minus y one minus m into x minus x one. अब एम क्या है, वो तो भाई line का स्लोप है, वो तो आपको खुद मालूम करना पड़ेगा। तो इस टाइप का इक्वेशन आता है जब कोई टेंजेंट हमारा टच कर रहा हो Circle को एक्स वन वाई वन, तो जो इन पॉइंट से गुजरने वाले, इस पॉइंट से गुजरने वाले जो भी family of circles आएँगे, ठीक है, वो इस प्रकार से इक्वेशन आएगा उसको। अब लैम्डा निकालो जिस तरीके से कंडीशन गिवन है, देख लो इस तरीके से, ठीक है। तो ये एक पॉइंट है जो ऐड करना था। तो जब भी आपको ऐसे केसेस दे जहाँ पर Circle जो है एक line से टच कर रहा है एक्स वन वाई वन पर, तो हमारा family of circle equation कैसा होता है, एक्स माइनस एक्स वन का whole square plus y minus y one का whole square plus lambda into y minus y one minus m into x minus x one, यानी लैम्डा एल ही बोल लीजिए, ये line है, ठीक है। तो line आपको गिवन भी हो सकता है, या line ना गिवन हो तो इस प्रकार से लिख लेना। तो देख लो, इसको नोट कर लो, ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये आपका काम आएगा, बहुत बहुत हेवी कंटेंट है और जल्दी बताया नहीं जाता है, ठीक है। तो family of circles आपको क्लियर होना जरूरी है, क्योंकि circles में ऐसा नहीं होता कि आपसे पूछेगा भाई जनरल इक्वेशन गिवन उसका रेडियस और सेंटर निकालो, ये क्वेश्चन तो आएगा नहीं आपका, बोर्ड में आएगा, जेई के लिए नहीं आएगा। तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे चीजें घुमाई जाएँगी, एक तरफ की चीज दूसरी तरफ, दूसरी च-, तरफ की चीज तीसरी तरफ। या ऐसा भी हो सकता है कि आपकी चीजें मिक्स हो रही हो, पैराबोला Circle में मिक्स हो गया हो, Circle के अंदर में आपको गिवन हो कहीं पर एलिप्स वगैरह, ऐसे चीजें भी आती हैं। तो घबराना नहीं है, हर चीज बताया जाएगा। अभी हम लोग कोऑर्डिनेट आगे पढ़ेंगे, सब चीज क्लियर करते हुए चलेंगे। पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला, वो सब चीजें तो और अच्छे से क्लियर करेंगे, क्योंकि वो चीजों में और मन लगता है मेरा, ठीक है। तो x minus x one का whole square plus y minus y one का whole square plus lambda into y minus y one minus m into x minus x one is equal to zero. इस तौर से, इस तरीके से हमारी चीजें निकलती हैं।
ठीक, इसको नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अब, अब जो दूसरी चीज है, ये सब बस प्रॉपर्टीज देखते जाना है family of circles का, कब कहां पर अप्लाई होगा क्वेश्चन में पता चलेगा। अब family of circle circumscribing, circumscribing के बोले तो ये ट्रायंगल है, सर्कमस्क्राइबिंग बोले तो इन तीनों पॉइंट से गुजरने वाला ट्रायंगल। ठीक है, मैं आपको क्या करता हूं, इसको डायग्राम बना देता हूं, थोड़ा तमीज वाला डायग्राम बना देता हूं जो अच्छा दिखे, बेइज्जती ना कराए मेरा। ठीक है, और बना दो यहाँ पर ट्रायंगल, या ट्रायंगल को भी हम बना ही देते हैं इसी से। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा आता है। ठीक है, अब क्या कर रहा है ये Circle जो है सर्कमस्क्राइबिंग कर रहा है ये ट्रायंगल को, यानी इनके पॉइंट से, इसके वर्टेक्स से गुजर रहा है। कहां से? इसके वर्टेक्स से गुजर रहा है। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये Circle जो है सर्कमस्क्राइबिंग कर रहा है ट्रायंगल को, यानी इसका मतलब ये हुआ। ठीक है, the family of circles circumscribing a triangle whose sides are L1 is equal to 0, ये साइड क्या है L1 is equal to 0, ये साइड क्या है L2 is equal to 0, ये साइड क्या है L3 is equal to 0। इस तौर से हम लोगों का गिवन है। ठीक है, अब बोल रहा है is given by, यानी अगर ऐसे केसेस आए, अगर ऐसा केसेस आए जहां पे family of circles निकालना है passing through three vertex of triangles and circumscribing the triangle, अगर ऐसा कुछ आए तो थ्री वर्टेक्स से तो पार करेगा ही भाई, अगर सर्कमस्क्राइबिंग है तो थ्री वर्टेक्स से तो पास करेगा ही करेगा, ये तो लिखित है मामला। तो L one L two plus lambda into L two L three, consecutive बात कर रहे हैं, plus mu three L one is equal to zero. ये क्या होता है, equation of family of circles होता है, equation of family of circles. F O C लिख देते हैं, इतना बड़ा कौन लिखे। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा इक्वेशन ऑफ family of circles आता है। जब कोई जो Circle है, जो Circle है हमारा है, वो सर्कमस्क्राइबिंग कर रहा हो तीन वर्टेक्स को ट्रायंगल के, तो इस तरीके से बातें होती हैं। ठीक, ओके, तो इसको नोट कर लेना है, समझ लेना है। आप कंडीशंस गिवन होंगी उसके हिसाब से आपको लैम्डा और म्यू निकाल लेना है। ठीक है भाई साहब, ओके है। चलिए इसको नोट कर लीजिए, इसको नोट करिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी आपकी चीज़ें ऐसे भी आ जाती हैं, तो family of circles आपका कभी-कभी इस तरीके से अगर देगा तो आपको ये चीज़ें लेके चलनी है, बशर्ते कि आप फिर वो बैठ कर वो पॉइंट्स गिवन हो फिर आप निकालो family of circles या इक्वेशन Circle का निकालो। उससे अच्छा family of circles से बहुत से क्वेश्चन बहुत ईजी बन जाते हैं। देखिए क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे आते हैं कि आपको दोनों तरीके से, या तो नॉर्मल तरीका जो हमारा Circle का बनाने का उससे भी बन रहा होगा, और एक family of circles जो हमको क्लिक नहीं करेगा, अगर हमारा प्रैक्टिस नहीं होगा तो क्लिक नहीं करेगा। तो प्रैक्टिस होगा ना तब दिखेगा अरे यार family of circle से ये क्वेश्चन एकदम आसान था, एक मिनट में बन गया, और उससे हमारा लेंदी जा रहा था। तो जेई कभी कभी ये भी करता है कि दो एक क्वेश्चन देगा, अब अप्रोच पे डिपेंड करता है आपका टाइम कितना लगेगा, ठीक है। वो चाहेगा वो अप्रोच लो जहां पे टाइम लगे, फिर आप बोलोगे अरे यार इतना लेंदी पेपर, तो वो चाहता है कि आप वो अप्रोच लगाओ जिसको सोच के उसने क्वेश्चन बनाया है, ठीक है, तब टाइम कम लगेगा। तो अब कभी कोई क्वेश्चन ऐसे आएंगे कि family of Circle से अप्रोच रखना होगा, ठीक है। ओके कुसुम, ठीक है। तो L one L two plus lambda L two L three plus mu into L three L one, ये क्या होगा हमारा family of Circles का equation of circle passing through the triangle vertex, यानी सर्कमस्क्राइबिंग अ ट्रायंगल। अब बातें हो रही हैं family of circle circumscribing a quadrilateral whose sides are represented. अब कोई हमारा क्वाड्रिलेटरल है, ऐसा कुछ है, या ऐसा करते हैं या Circle बना लेते हैं, उस, उससे हम लोग आसानी रहता है थोड़ा। एक बड़ा सा Circle बना लो। अब यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल बना देता हूं मैं, ए बी सी डी, ये क्या है L one L two is equal to zero, ये L one is equal to zero, L three is equal to zero, इसकी इक्वेशन क्या है L four is equal to zero. ऐसा कुछ इक्वेशन गिवन है चारों साइड्स का, स्ट्रेट लाइंस का। तो क्या है family of circle circumscribing a quadrilateral, ये क्या है सर्कमस्क्राइबिंग अ क्वाड्रिलेटरल कर रहा है, आप फिगर देख सकते हो। Whose sides are represented by L one is equal to zero, L two is equal to zero, L three is equal to zero and L four is equal to zero is given by L one L three, यानी अपोजिट साइड्स वाले मल्टीप्लाई करो L one L three, L one L three plus lambda into L two L four, तो L two L four is equal to zero. तो इस तरीके से हमारे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो जब भी ऐसी बातें आएंगी जब हमारा family of straight lines, yes family of straight line बोल रहा हूँ, family of Circles की बातें हो रही, तो दोनों फैमिली अलग अलग फैमिली है, ठीक है। एक रहता है भटिंडा में, एक रहता है पटना में। तो क्या भाई L one L three plus lambda L two L four is equal to zero. जब भी आपको family of Circles पूछे circumscribing a quadrilateral whose sides are represented by L one is equal to zero, L two is equal to zero, L three is equal to zero and L four is equal to zero. तो जब भी ऐसे बातें हों तो हमारा family ऑफ स्ट्रेट लाइंस कैसे आएगा, इस प्रकार आएगा, इस तरीके से आएगा। तो आपको इसको लेके चलना है, इसको दिमाग में याद रखना है। सर Circle के पीवाईक्यूज कब कराओगे? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमको प्रैक्टिस भी करनी है। Circle के पीवाईक्यूज, अरे भाई साहब आने वाला है, फ्राइडे को आएगा, घबराइए मत। पूरे अच्छे अच्छे jee mains के तगड़े तगड़े अगले बार लाऊंगा jee mains Advance दोनों के। पहले jee mains का कर लेते हैं, आसान आसान कर लेते हैं, पहले हम लोग पूरा देख लेते हैं Circle पूरा एक बार कवर कर लेते हैं, फिर हम लोग थोड़ा और टॉप पे जाएंगे। तो पहले हम लोग माउंट एवरेस्ट का वो जो तीन हज़ार चार हज़ार मीटर वाला रेंज है उसको कवर कर लेते हैं, फिर पाँच छः सात आठ जाएंगे। तो पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, फ्राइडे को हम लोग पीवाईक्यूज लाने वाले हैं, आप जरूर आइए science eazily चैनल पर, और आपको बहुत अच्छे अच्छे और वैरायटी दिखेगी। कौन से वैरायटी, देखिए जैसे मैं अगर 20 क्वेश्चन लगा रहा हूं तो इंपॉर्टेंट ये नहीं कि मैं 20 क्वेश्चन लगा रहा हूं, अगर मैंने बीसों क्वेश्चंस अलग अलग कॉन्सेप्ट के लगाए और ऐसे कॉन्सेप्ट जो शायद मैं ना जानता हूं पहले से, ठीक है, अगर वो क्वेश्चन बनाओगे जो तुमको पहले से आता है तो क्या सीखे, नहीं सीखे, जो पहले आता था उसी को अप्लाई कर दिया। पर ऐसे क्वेश्चन लगाना जहां पर वो मेरे को समझ नहीं आ रहा कि आखिर वहां हो क्या रहा है, अगर वो क्वेश्चन मैंने पहले तो लगाया ना बना तो कोई बात नहीं, मैंने टीचर से सॉल्यूशन देखे या किसी से पूछा, उसने डाउट क्लियर किया, तो वो चीज मेरे दिमाग में बैठ जाएगी। जो डाउट क्लियर होती है ना, उसके बाद चीजें अगर फिर बनाओगे हाथ से तो वो दिमाग में हमेशा बैठ जाएगी। जो पहले से याद था वो भूल सकते हो, पर ये नहीं भूलोगे जो डाउट्स करके आए। तो इसीलिए जो भी क्वेश्चंस हमारे पीवाईक्यूज में आएंगे, बीस पच्चीस जो भी क्वेश्चंस आए, सब क्वालिटी वाले होंगे, सब डिफरेंट वैरायटी के होंगे, यानी बहुत से कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। तो वहां से आपका Circle का जो भी कॉन्सेप्ट बचा हुआ है थ्रू क्वेश्चंस क्लियर होते जाएंगे। एक बार आपने थ्योरी बेसिक क्लियर कर लिया, अब सिर्फ क्वेश्चंस करने हैं, सिर्फ round and round round and round question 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 question, है कि नहीं। हमको प्रैक्टिस भी करनी है, हाँ प्रैक्टिस करनी है, कोई बात नहीं, प्रैक्टिस करनी है तो करवाई जाएगी। अभी पीवाईक्यूज आ रही हैं, प्रैक्टिस कीजिए, तब तक कोई बुक रेफर कर लीजिए, एक बुक से क्वेश्चन बनाइए, इजी इजी क्वेश्चन बनाइए, फिर हम लोग पीवाईक्यू सेक्शन में जाएंगे। तब तक आप सिंगल करेक्ट या मल्टी करेक्ट इजी क्वेश्चन बनाओ, या सब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाओ, ठीक है। तो ये हमारा आ गया Circle का, family of Circle का इक्वेशन, सरकम, सर्कमस्क्राइबिंग क्वाड्रिलेटरल। तो ऐसी चीज है। सर्कमस्क्राइबिंग ट्रायंगल में क्या पढ़े थे, अगर ट्रायंगल का क्या होता था भाई, देखिए ऐसा था कुछ, तो क्या करते थे, L one L two plus L one L two plus lambda L two L three plus mu into L three L one, तब ऐसी बातें होती हैं। अब एक क्वेश्चन आपके लिए एकदम प्रस्तुत है, family of Circle का गरम गरम क्वेश्चन, ठीक है। तो क्या भाई, if the circle x square plus y square plus two x plus three y plus one is equal to zero cut x square plus y square plus four x plus three y plus two is equal to zero at A and B, find the equation of circle on A B as the diameter. अच्छा, ये जो Circle है एक दूसरे को कट कर रहा है ए बी पर, यानी ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ है, ठीक है, ए बी पे कट कर रहा है। तो मेरे को इक्वेशन ऑफ Circle निकालना है on A B as diameter, A B as diameter, यानी ए बी अगर डायमीटर के रूप में लेना है, मतलब कि ए और बी से पास कराने वाले पॉइंट से मेरे को family of Circle निकालना है, यानी ऐसे family of circles equation circle का जहां जो हमारा ए और बी से पास कर रहा हो, कहां से पास कर रहा हो, ए और बी से। बाद में देखेंगे इसको डायमीटर बोला है या नहीं बोला है, ठीक है, ए और बी से पास करने वाला। पहली बात इसमें लोग क्या कर सकते हैं कि मैं ए बी का इक्वेशन निकाल सकता हूं। ए बी क्या है, कॉमन कॉर्ड। क्या है ए बी, ए बी है कॉमन कॉर्ड। क्या है ए बी, कॉमन कॉर्ड।
ए बी क्या है? कॉमन कॉर्ड। तो मैं कैसे निकालूंगा ए बी का equation? Sir S one minus S two जानते हो, कॉर्ड का, कॉमन कॉर्ड का इक्वेशन निकालना तो जानते हो, सदियों से चला आ रहा है, तो लिख दो एस वन, इसको मान लो यार निगेटिव ना आना चाहिए, इसको मैं S one minus S two का हो या S two minus S one, negative positive तो होने ही वाला है बाद में चेंज, तो ये मैं पहले इसको ले लेता हूँ। तो x square plus y square plus four x plus three y plus two minus of x square plus y square plus two x plus three y plus one is equal to zero, यही आएगा, है ना। तो यहाँ से देखिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर तो कट जाएगा भाई, दो x square plus y square, इधर भी x square plus y square cut जाएगा, तो four x minus two x, two x plus three y minus three y क्या आएगा? Zero, plus two minus one क्या आएगा? प्लस वन, ठीक है। तो two x plus one is equal to zero क्या आया? कॉमन कॉर्ड का इक्वेशन। ये क्या आया? कॉमन कॉर्ड का इक्वेशन, कॉमन कॉर्ड इसको लिख लो। क्लियर है? ओके है, बढ़िया है, सही है, मजा आ रहा है? हाँ सर। अब देखिए मेरे को इक्वेशन ऑफ Circle निकालना है। इस line, ये line हमको गिवन है और ये पॉइंट्स गिवन है, ये Circle गिवन है। क्या किसी भी एक Circle उठा के हम s plus lambda L is equal to zero से लिख सकते हैं? ये equation s plus lambda L is equal to zero से क्या हम लोग equation of family of circle लिख सकते हैं? S plus lambda L is equal to zero से equation of family of circle लिख सकते हैं? हाँ सर लिख सकते हैं, हम लोग पढ़ के आए हैं, ठीक है। तो ये क्या है, बेसिकली line और Circle का इंटरसेक्शन पॉइंट से हम लोग Circle का family of Circle निकालना चाहते हैं इक्वेशन। तो एस क्या है, कोई भी मान लो यार, x square plus y square plus two x plus three y plus one plus lambda L, lambda into two x plus one, L क्या है टू एक्स प्लस वन, यही है ना, देख लो इसको। यहां से कितना आएगा x square plus y square plus two x common ले लिया वन प्लस लैम्डा, देख लीजिए इसको, टू एक्स कॉमन लिया कितना है वन प्लस लैम्डा, ओके है, बढ़िया है, सही है। चलिए अब देखिए plus three y, three y को ऐसे छोड़ दो, प्लस वन प्लस लैम्डा, यही तो आएगा। ओके, यहां तक देखिए समझ में आया, यहां तक की बातें समझ में आई? नोट करिए जल्दी से इसको, नोट करिए sir. Thank you, thank you Aamir ji, आपको भी thank you कि आप बने हुए हैं, ठीक। तो इस तरीके से हमारा Circle का इक्वेशन आ गया। ओके, अब ये हमारा equation of family of circle आया। अब मेरे को क्या बोल रहा है, ए बी एज डायमीटर, क्या बोल रहा है, ए बी एज डायमीटर, क्या बोल रहा है, ए बी एज डायमीटर। तो मेरा जो ये Circle का जो डायमीटर है वो किस line पे, या डायमीटर बोल रहा हूं, Circle का जो हमारा सेंटर है वो किस line पे एग्जिस्ट करेगा, ए बी line पे, यानी कॉमन कॉर्ड पर, इसी पे तो एग्जिस्ट करेगा, ए बी पर भी लाई करेगा ना। तो इसका सेंटर कितना आ रहा है, माइनस, ये देखिए two g is equal to two one plus lambda, देखिए यहां से देखिए two g is equal to कितना आया, two g is equal to two into one plus lambda, तो जी कितना आ गया मेरे पास वन प्लस लैम्डा। और सर एफ कितना आया, two f is equal to three, तो एफ कितना आ गया थ्री बाई टू।
तो जी कितना आया? वन प्लस लैम्डा और एफ़ कितना आया? थ्री बाई टू तो हमारा सेंटर कितना हो जाएगा? Minus of one plus lambda minus three by two यही तो होगा सेंटर, पक्का है? ठीक। अब देखिए सेंटर जो है हमारा कहाँ पे लाई कर रहा है? सर वो लाई कर रहा है two x plus one line पर, क्योंकि ए बी डायमीटर हम लोग ले रहे हैं तो सेंटर कहाँ पे लाइन करेगा? सेंटर लाई करेगा ना ए बी पर। Centre lies on A B लिख दो यहाँ पर, centre lies on A B, क्योंकि ए बी क्या है? डायमीटर मैंने बोला है उसको, डायमीटर लिया है ना, कंडीशंस के हिसाब से लैम्डा निकालना है, यही तो है कंडीशन, ये गिवन है। अब centre lies on A B, तो ए बी क्या है? Two x plus one is equal to zero. तो एक्स क्या है हमारा? Minus of one plus lambda, इसको पुट कर दो तो minus two into one plus lambda plus one is equal to zero आएगा यहाँ से, ठीक है। तो minus two minus two lambda plus one is equal to zero, तो यहाँ से कितना आया? Minus two lambda minus one is equal to zero, ठीक है। यहाँ से कितना आ गया मेरा पास? यहाँ से मेरे पास आ गया minus one by two, lambda कितना आ गया? माइनस वन बाई टू, कितना आया लैम्डा? माइनस वन बटा टू, ठीक। अब minus one by two lambda आ गया, मेरा क्या Circle का इक्वेशन निकल जाएगा? ठीक है, निकल जाएगा। तो क्या था? X square plus y square plus two one plus lambda x plus three y plus one plus lambda is equal to zero, यही था Circle का इक्वेशन। और लैम्डा क्या गिवन है हम लोग को? माइनस वन बाई टू आया, ठीक है। तो कंडीशन के हिसाब से lambda minus one by two लेना है, तो यहाँ पे पुट कर दो x square plus y square, minus one by two था तो वन प्लस लैम्डा कितना हो जाएगा? वन प्लस लैम्डा कितना हो जाएगा? One plus lambda is equal to one minus one by two, यानी वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब two into one by two sir x आ जाएगा, वन ही आएगा, ठीक है। Plus three y, one plus lambda, one plus lambda, तो कितना वन प्लस लैम्डा का वैल्यू वन बाई टू, यहाँ पे पुट कर दो, यही आ गया हमारा Circle का इक्वेशन। इसको नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए जल्दी से। यह हमारा क्या आ गया? यह हमारा आ गया Circle का equation, x square plus y square plus x plus three y plus one by two is equal to zero. ये हमारा Circle का इक्वेशन आया। ए बी एस डायमीटर लेना था, तो बेसिकली हम लोगों ने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ पहले family of Circle निकाला, s plus lambda l is equal to zero, और जो कंडीशन गिवन थी उसको पुट कर दिया। ये सेंटर कहाँ लाई करता था? ए बी line पर। ए बी का इक्वेशन क्या था? टू एक्स प्लस वन, तो वहीं पर सेंटर को पुट कर दिया, आंसर आ गया मेरा। देख लीजिए इसको। Sir, what to do with practicals? I am not going to school due to JEE. Sir practicals तो देने मैंडेटरी हैं, प्रैक्टिकल्स तो मैंडेटरी हैं, और प्रैक्टिकल्स नहीं दोगे तो काफ़ी मार्क्स का इशू पड़ जाएगा, तो प्रैक्टिकल्स तो दे दो। जेई का ये सीन है कि अगर आपने पहले से तैयारी की भी होगी तो जनवरी का आप सही से दे दोगे, वरना जनवरी का आप अच्छे से नहीं दे पाओगे, क्योंकि प्रैक्टिकल्स तो अटेंड करनी ही पड़ेंगी भाई। आपके पास एक और अटेम्प्ट रहेगा, तो अभी पहले क्या करो, अभी अच्छे से तैयारी कर लो, अभी बेहतरीन से तैयारी कर लो, जितना आप कोशिश कर सकते कर लो। उसके बाद भी अटेम्प्ट हैं आपके पास, उसके बाद भी अगला जनवरी भी आएगा, तो अभी पहले जनवरी और अप्रैल वाला मेंस तो जरूर देना, jee mains जरूर देना, प्रैक्टिकल तो दो ही दो, वो उसमें मत छोड़ना यार, बोर्ड्स वगैरह में मत छोड़ देना, बोर्ड्स की चीज़ें मत कर देना, वो खराब कर देंगे आपका। जेई में तो फिर भी चांसेस है, बोर्ड्स में क्या करोगे।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है हमारा variable circle which always touches line x plus y minus two is equal to zero at one comma one cuts circle x square plus y square plus four x plus five y minus six equal to zero. Prove that all the common chords of intersection pass through fixed point and also find that point. तो बेसिकली बोल रहा है एक वेरिएबल Circle है जो कि टच कर रहा है इस line को कहां पर, वन कॉमा वन पर, एंड कट कर रहा है इस Circle को, ठीक है। तो पहले वेरिएबल Circle निकालना पड़ेगा जो हमको गिवन है, उसके बाद ना कटिंग वगैरह देखेंगे, ठीक है। तो बेसिकली हम लोगों को line ऐसा कुछ गिवन है कि ये हमारा Circle है वेरिएबल Circle, और ये line है हमारा x plus y minus two, यानी x plus y equal to two, और एट वन कॉमा वन पे क्या कर रहा है, टच कर रहा है। अब ये कौन सा पार्ट आ गया, मैंने आपको प्रॉपर्टीज में बीच में एक बार बताया था कि अगर ऐसा कुछ सीन हो तो कैसा इक्वेशन बनता है, x minus x one का whole square plus y minus y one का whole square plus lambda l is equal to zero, है ना, बताया था, याद आ रहा है। तो वही चीज यहां पे लगेगा। तो प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है, याद करके रखना, दिमाग में रखना जरूर, ठीक है। चलिए अब देखिए कहां से पास कर रहा है, वन कॉमा वन से, तो ये क्या आएगा, x minus one का whole square plus y minus one का whole square plus lambda l. तो लैम्डा एल क्या है भाई, एल है हमारा x plus y minus two is equal to zero, तो x plus y minus two लिख दो is equal to zero. ये आ गया हमारा Circle का इक्वेशन जो वेरिएबल Circle है। तो यहां से क्या आएगा भाई, इसको पूरा खोलो, क्या आएगा, x square minus two x plus one plus y square minus two y plus one plus lambda x plus lambda y minus two lambda is equal to zero, है ना, ठीक। तो Circle कैसे आया मेरा, एक्स स्क्वायर, ये आ गया मेरा Circle. मान लो यार इसको अभी मैं, इसको मैं अरेंज नहीं कर रहा हूं अभी, अभी, अभी के लिए छोड़ दे रहा हूं। तो क्या होगा मेरा, तो मेरे को ये Circle गिवन है, इस Circle को कट कर रहा है, ठीक है, इसको Circle को कट कर रहा है तो कॉमन कॉर्ड आएंगे। जैसे ये Circle मेरा निकल गया, अब इस Circle को कट कर रहा है तो ये कॉमन कॉर्ड आएगा ना मेरा, ठीक है। तो ये Circle तो हमको गिवन है, ये इक्वेशन गिवन है, ठीक है। तो इस Circle से यूज करके हम लोग कॉमन कॉर्ड तो निकाल सकते हैं, हाँ निकाल लेंगे। तो क्या आएगा, ये हमारा एस वन है, ये एस टू है, S one minus S two is equal to zero करके कॉमन कॉर्ड निकाल दो। क्या निकालो, S one minus S two is equal to zero करके कॉमन कॉर्ड निकाल दो। तो क्या आएगा, एक्स वन क्या आएगा, x square plus lambda x minus two x, ये एस वन लिख रहा हूं मैं, plus y square plus lambda y, lambda y minus two y, ठीक है, plus one plus one two, two minus two lambda, ठीक है, minus S two, S two कितना आएगा, x square plus y square plus four x plus five y minus six, x square plus y square plus four x plus five y minus six, ये आएगा S one minus S two zero two zero आ जाएगा। तो पहले तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर गायब, क्या बचा देख लीजिए।
क्या बचा? Lambda x minus two x plus lambda y minus two y plus two minus two lambda minus of four x minus five y plus six is equal to zero. यही आएगा ना? तो यहाँ से कितना आया? Lambda x minus two x minus four x कितना आएगा? माइनस सिक्स एक्स। तो lambda x minus six x plus lambda y minus two y minus five y कितना होगा? माइनस सेवन वाई। तो lambda y minus seven y plus two minus two lambda plus six, तो eight minus two lambda, eight minus two lambda, ये आ गया मेरा। अब इस इक्वेशन को कैसे लिखो, देखिए जो हमारा एक इक्वेशन है उसको वैसे लिख दो। पहले क्या करता हूं मैं, मैं क्या कर रहा हूं कि six x minus seven y और एट जो है इसको उधर ले जा रहा हूं। क्या कर रहा हूं, इसको उधर ले जा रहा हूं। तो lambda x plus lambda y minus two lambda, तो lambda x plus lambda y minus two lambda, lambda x, lambda x plus lambda y minus two lambda is equal to, देखिए क्या किया मैंने, इन निगेटिव साइंस को उधर ले गया, तो क्या आया six x plus seven y minus eight, six x plus seven y minus eight. ठीक है गुरु, ठीक। अब देखिए क्या आएगा, मैं क्या करता हूं कि six x plus seven y minus eight minus of lambda x plus y minus two is equal to zero, ऐसे कर देता हूं। ठीक है, ऐसे कर सकता हूं, हाँ सर। अब ये कॉमन कॉर्ड किस तरीके से आया, हमारा कॉमन कॉर्ड एक फैमिली ऑफ स्ट्रेट line से बिलोंग करता है। क्या करता है, फैमिली ऑफ स्ट्रेट line से बिलोंग करता है। कॉमन कॉर्ड जो है हमारा फैमिली ऑफ स्ट्रेट line से बिलोंग करता है, कोई फैमिली ऑफ स्ट्रेट line से बिलोंग करता है कॉमन कॉर्ड, इसी फॉर्म में आया। अब मेरे को बेसिकली निकालना क्या है कि कॉमन कॉर्ड किस पॉइंट से पास कर रहा होगा, तो किस पॉइंट से पास कर रहा होगा, इनके इंटरसेक्शन से पास कर रहा होगा, और तो किसी से पास करेगा नहीं यार। ठीक है, तो क्या आ जाएगा मेरा यहाँ पर six x plus seven y minus eight plus lambda into minus x minus y plus two is equal to zero, ऐसा कुछ आएगा। ठीक, तो ये दो लाइन्स आ गए, ये line और ये line, इन दोनों का इंटरसेक्शन निकाल दो। ठीक, तो मैं क्या कर रहा हूं कि माइनस एक्स, ये आ गया minus x minus y plus two is equal to zero, और यहाँ आ गया six x minus seven y plus minus eight is equal to zero, plus seven y minus eight is equal to zero. अब इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, इसमें वन से मल्टीप्लाई कर दो। क्यों निकालना है, एक्स और वाई निकालना है, लीनियर वेरिएबल जो हम लोग निकालते हैं, linear equation in two variable, उसका हम लोग को सॉल्यूशन निकालना है। तो ये कितना आ जाएगा मेरा, ये आ जाएगा minus six x minus six y plus twelve is equal to zero, यहाँ आ जाएगा six x plus seven y minus eight is equal to zero. तो यहाँ से क्या आएगा, प्लस करो, ये कट गया, ये कितना बचा minus seven y plus seven, क्या आएगा, वाई आ जाएगा। बारह माइनस आठ कितना होता है, चार, तो वाई is equal to कितना आ जाएगा, minus four, y is equal to कितना हो जाएगा, माइनस फोर। अब माइनस फोर पुट कर दो इक्वेशन वन में, इक्वेशन में पुट कर दो और आंसर निकाल लो। तो minus x minus y plus two, तो minus x minus x minus y, तो माइनस और माइनस फोर प्लस फोर, plus two is equal to zero. तो x कितना आ गया हमारा सिक्स, x कितना आ गया सिक्स और y कितना है माइनस फोर। यानी वो कॉमन कॉर्ड हमेशा कहां से पास कर रहा होगा, सिक्स कॉमा माइनस फोर से। कहां से पास कर रहा होगा, सिक्स कॉमा माइनस फोर से। हमेशा कहां से पास कर रहा होगा, सिक्स कॉमा माइनस फोर से। तो वो जो कॉमन कॉर्ड है हमारा इस फैमिली ऑफ स्ट्रेट line से बिलोंग करेगा, इस फैमिली ऑफ स्ट्रेट line से बिलोंग करेगा और हमेशा पास करेगा इन दोनों के इंटरसेक्शन से, जो कि क्या आया मेरा सिक्स कॉमा माइनस फोर। तो यही हमसे पूछ रहा था, ये हमने निकाल दिया। देख लीजिए इसको, कितना बेहतरीन क्वेश्चन था और आपके कॉन्सेप्ट काफी क्लियर किए होंगे इसने, ठीक है। काफी अच्छा क्वेश्चन था फैमिली स्ट्रेट लाइंस का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम सबसे पहले देख लीजिए भाई, science easily चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फॉलो कर लीजिए, शेयर कर दीजिए। तो जो भी जेई स्ट्रीम, नीट स्ट्रीम और बोर्ड्स के बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो लोग जरूर फॉलो करें। Mathematics, biology, physics, chemistry classes चलती हैं, daily life classes Monday to Thursday. और हमारा science eazily ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम पर, वहाँ पर नोट्स, कंटेंट, क्वेश्चन डाले जाएंगे, प्लस आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर किए जाएंगे। और हमारे पीवाईक्यू डिस्कशंस भी होते हैं फ्राइडे सैटरडे को, सेशन चलते हैं, डीपीपी सॉल्यूशन कह लो, वन शॉट कह लो, ये चलता है हमारा Friday to Saturday. You can see the timings also, ठीक। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, अब prove that the quadrilateral ABCD where AB is x plus y minus 10, BC x minus 7y plus 50 0 0, CD इतना गिवन है और DA इतना गिवन है, is concyclic, then find the equation of circumcircle. तो बेसिकली क्या करना है हम लोगों को, एक Circle का इस टाइप का दिया हुआ है, ठीक है, ओके। अब इक्वेशन दिया हुआ है क्या भाई, ए बी सी डी, पहले लिख लो इसको, ए बी सी डी, ये हमारा क्वाड्रिलेटरल है। ए बी क्या गिवन है, ए बी है x plus y minus ten, x plus y minus ten is equal to zero. B C कितना है यार, x minus seven y, x minus seven y plus fifty is equal to zero. और सी डी कितना है, सी डी है मेरा बाईस एक्स माइनस फोर वाई, बाईस एक्स माइनस फोर वाई प्लस एक सौ पच्चीस इज इक्वल टू जीरो। और डी ए कितना है, डी ए है मेरा two x minus four y minus five is equal to zero. ठीक, अब देखिए बेसिकली करना क्या है, इसमें क्या होता था, इसमें होता था एल वन एल थ्री यानी अपोजिट वाले plus L two L four is equal to zero, ऐसे होता था, कुछ होता था ना जब क्वाड्रिलेटरल सब्सक्राइबिंग का हम लोग सरकम Circle का इक्वेशन फैमिली ऑफ Circle से निकालना होता था, तो अभी ऐसे होता था। तो अब क्या करो, L one into L three यानी x plus y minus ten into twenty two वाला कर दो, तो x plus y minus ten into twenty two x minus four y plus एक सौ पच्चीस plus lambda into, lambda into क्या आएगा, two x minus y minus five into x minus seven y plus fifty. क्या करना है, कैलकुलेशन करना है, बहुत तेजदार कैलकुलेशन। तो x into twenty two x क्या आएगा, twenty two x square, twenty two x square minus four x y plus एक सौ पच्चीस x plus twenty two x y minus four y square, ठीक है।
प्लस एक सौ पच्चीस y minus two twenty x plus forty y minus बारह सौ पचास, ठीक है? Plus lambda into two x into x कितना आएगा? Two x square minus fourteen x y plus hundred x minus four x y plus अट्ठाईस y square minus twenty y minus five x plus पैंतीस वाई माइनस ढाई सौ is equal to zero. इस तरीके से हमारा आएगा। अब ये कैलकुलेशन करना है पूरा, और कैलकुलेशन करने के बाद हम लोग को निकालना है Circle का इक्वेशन। तो Circle इक्वेशन अगर निकालना है मेरे को, पहले बताइए एक्स स्क्वायर में क्या आएगा? बाईस plus two lambda x square, क्या आएगा? बाईस plus two lambda x square. तो बाईस plus two lambda x square के साथ, ठीक है। अब वाई स्क्वायर का क्या आ रहा है? वाई स्क्वायर का क्या आ रहा है यार? वाई स्क्वायर में देखो जिसको जिसको हो गया उसको मार्क कर दो। तो वाई स्क्वायर में क्या आएगा? इधर आएगा माइनस फोर वाई स्क्वायर और इधर आ रहा है ट्वेंटी एट वाई स्क्वायर। तो twenty eight lambda minus four, twenty eight lambda minus four. ऐसे करना होता है भाई, जब भी इतने लंबे इक्वेशंस हो ना तो ऐसे करना, वरना पूरा लिखते मत रहना हर वक्त, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, एक्स वाई का टर्म देखते हैं। तो minus four x y plus twenty two x y कितना आएगा? Minus four x y plus twenty two x y कितना होगा? अठारह एक्स वाई। और इधर कितना हो जाएगा? माइनस चौदह एक्स वाई माइनस चार एक्स वाई, तो कितना होगा? माइनस अट्ठारह एक्स वाई। तो माइनस अट्ठारह लैम्डा एक्स वाई, ये आ जाएगा मेरा minus eighteen lambda x y. और ऊपर में कितना है? ऊपर में मेरा माइनस बाईस या बाईस x y minus four x y, तो कितना? अट्ठारह एक्स वाई माइनस अट्ठारह लैम्डा एक्स वाई, अट्ठारह माइनस अट्ठारह लैम्डा एक्स वाई प्लस अट्ठारह माइनस अट्ठारह लैम्डा एक्स वाई, इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। उसके बाद एक्स और वाई वाला भी देखना पड़ेंगे। तो पहले मैंने जिसको जिसको कर लिया उसको हटाता हूं। अब क्या बचा? एक्स और वाई। तो एक सौ पच्चीस एक्स माइनस दो सौ बीस एक्स क्या होता है? एक सौ पच्चीस माइनस दो सौ बीस, सर एक सौ पच्चीस माइनस दो सौ बीस होता है पचहत्तर और बीस पंचानवे, माइनस पंचानवे क्या होता है? माइनस पंचानवे, माइनस पंचानवे एक्स, इसको हटाओ, माइनस पंचानवे लिख लो, मेरे मेरे समझने के लिए लिख लो, माइनस पंचानवे एक्स और hundred x minus five x कितना आएगा? माइनस पंचानवे, ये आ जाएगा पंचानवे एक्स। तो पंचानवे लैम्डा एक्स माइनस पंचानवे, पंचानवे लैम्डा एक्स लैम्डा माइनस पंचानवे इंटू एक्स, ये एक्स का कोफिशिएंट आ गया, प्लस अब वाई का भी कुछ आएगा यार, इसी तरीके का आसान आसान आ जाएगा, लास्ट में देखना बहुत आसान बन जाएगा। तो वाई का कैसा आएगा? Forty y plus one twenty five y कितना होता है यार? ये होता है एक सौ पैंसठ वाई, और इधर कितना हो जाएगा आपका बीस वाई और प्लस थर्टी फाइव वाई आ रहा है, तो आ जाएगा माइनस पंद्रह वाई, पंद्रह लैम्डा वाई, तो कितना हो जाएगा हमारा? पैंतीस माइनस बीस पंद्रह वाई, कितना हो रहा है? पंद्रह पंद्रह लैम्डा वाई, और ऊपर में हो जा रहा है हमारा एक सौ पैंसठ लैम्डा वाई, तो पंद्रह लैम, पंद्रह वाई, पंद्रह लैम्डा प्लस एक सौ पैंसठ, पंद्रह लैम्डा प्लस एक सौ पैंसठ कितना आएगा, पंद्रह लैम्डा प्लस एक सौ पैंसठ वाई, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। सी में भी कुछ था यार, इसको हटाएगा, जी सी में भी कुछ है। अब कितना होगा सी के साथ हम देख लो, यहाँ पर 1250 बचा और इधर कितना बच रहा है माइनस दो सौ पचास, तो माइनस दो सौ पचास लैम्डा माइनस बारह सौ पचास, माइनस दो सौ पचास लैम्डा माइनस बारह सौ पचास इज इक्वल टू जीरो। अब देखिए Circle का इक्वेशन आया। अब Circle में हमेशा पता है हम लोगों को कि ये जो होता है ये जीरो होता है, एक्स वाई का जो कोफिशिएंट वो जीरो होता है, तो अठारह माइनस अठारह लैम्डा कितना हो गया, अठारह माइनस अठारह लैम्डा हो गया हमारा जीरो, यानी लैम्डा कितना आ गया वन। अब लैम्डा वन आ गया तो वहां से इक्वेशन निकालो, ट्वेंटी टू प्लस, अ, टू लैम्डा कितना हो जाएगा, twenty four x square plus अट्ठाईस माइनस चार वही चौबीस एक्स स्क्वायर प्लस जीरो है, ninety five lambda minus ninety five कितना हो जाएगा सर जीरो प्लस पंद्रह लैम्डा और प्लस पैंसठ। यहाँ पे देखो कुछ ना कुछ हुआ होगा क्योंकि ऐसा नहीं आ सकता। लैम्डा इंटू एक्स वाई कितना है माइनस फोर वाई, तो ये हमारा माइनस चार इंटू छः कितना आ रहा है फोर इंटू हंड्रेड वाई आ रहा है यार। यहाँ पे लैम्डा इंटू कितना आ रहा है माइनस चार इंटू पाँच, अरे यार यहाँ पे दो सौ वाई होगा, दो सौ वाई, दो सौ वाई है, कितना है दो सौ वाई है, तो दो सौ प्लस कितना है माइनस एक सौ पैंसठ वाई, एक सौ पैंसठ माइनस एक सौ पैंसठ लैम्डा, एक सौ पैंसठ माइनस एक सौ पैंसठ लैम्डा आ रहा है, ऐसा कुछ आ रहा था, वही तो हम बोले कि कहां पर हो गया ऐसा कुछ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पुट करेंगे जीरो, ये भी पुट किया जीरो, और ये कितना आएगा माइनस दो सौ पचास लैम्डा माइनस एक सौ पच्चीस, कितना माइनस दो सौ पचास माइनस एक सौ पच्चीस कितना होता है यार, ये आ जाएगा हमारा इज इक्वल टू, अगर करूंगा उधर की तरफ ले जाके तीन सौ पचहत्तर के साइड कुछ हो जाएगा, ठीक है। एक बार इसको चेक कर लेता हूँ कितना आया था मेरा, ये हमारा आया था आपको पचास पाँच हज़ार ढाई सौ, और इधर आया था बारह सौ पचास, कितना है बारह सौ पचास, तो बारह सौ पचास माइनस माइनस बारह सौ पचास माइनस दो सौ पचास लैम्डा, माइनस बारह सौ पचास माइनस दो सौ पचास लैम्डा, माइनस दो सौ पचास है, ठीक है। यहाँ से कितना आ गया ये, ये आ गया हमारा पंद्रह सौ, ठीक है। अब कितने बार में कटेगा, x square plus y square is equal to पंद्रह सौ बाई चौबीस, ये कितना बार में कटेगा तीन अठे चौबीस, तीन अठे चौबीस, तीन पाँच सौ, पाँच सौ बार में, ये ढाई सौ बार में, ये चार बार में, ये कितना बार एक सौ पच्चीस बार में, ये दो बार में। तो इस तरीके से हमारा आंसर आएगा x square plus y square इतना, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा आंसर आएगा, देख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। तो बेसिकली बड़ा, बहुत लंबा क्वेश्चन था, पर क्वाड्रिलेटरल वाला भी समझाना जरूरी था क्योंकि इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट है।
अब अगला क्वेश्चन तो है नहीं भाई साहब, family of Circle तो हम लोग कंप्लीट करवा दिए। क्या कंप्लीट करवा दिए हैं? Family of Circle तो हम लोग कंप्लीट करवा दिए, बहुत से क्वेश्चन करवाए हैं। Pole and Polar आपको समझा देता हूं। Pole and Polar में ज्यादा नहीं समझाएंगे, वहां पर मैं इतना ही बताऊंगा जैसे क्वेश्चंस Advance में कभी-कभी Pole and Polar पे normal pole and polar simple में उसके बेसिक्स में आ जाता है, बाकी बस चीजें मैं आपको बताऊंगा एक टर्म में, उसको समझाऊंगा नहीं, उसको इतना डीप नहीं जाऊंगा। तो Pole and Polar basically होता क्या है, let any straight line through point A x1 y1 intersect the circle S is equal to 0 in two points P and Q, and if the tangent of the circle at P and Q meet at point R, then the locus of point R is called polar of point A and point A is called the pole with respect to given circle. तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि ये हमारा एक Circle है, ये एक पॉइंट है, ठीक है, P। मैंने यहां से क्या डाला, एक कॉर्ड डाला, ठीक है, क्या डाला, कॉर्ड। अब ये जो पॉइंट्स है जहां पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है Circle को, इन पॉइंट्स पे अगर टेंजेंट ड्रॉन किया जाएगा और ये कहां पे मीट करे, आर पे मीट करे, तो आर की लोकस क्या होगी with respect to P, R is the polar of P। क्या होगा, R is the polar of P, और पी क्या होगा, आर का pole होगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि हम लोग अगर बात करें तो पॉइंट आर क्या होगा, polar ऑफ पॉइंट ए। ये कहां से लिया, ए से लिया, तो यही से मानते हैं, जब इसने ए से लिया तो ए से हम लोग भी लेते हैं। तो हमारा जो लोकस ऑफ पॉइंट आर आएगा वो क्या आएगा, polar ऑफ पॉइंट ए। अब क्या करो, इसमें और भी केसेस आ सकते हैं, जैसे एक Circle है, उसके अंदर ही में पॉइंट है, ठीक है, अंदर ही में पॉइंट है, ऐसा कुछ इंटरसेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो अगर इन पॉइंट्स पे अगर जाएगा तो क्या आएगा, यहाँ पे पॉइंट आएगा कुछ लोकस, तो ये क्या होगा हमारा polar, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा polar बनता है। अब कुछ क्या होगा, अब सेम एक्सिस पे भी पॉइंट हो सकते हैं, तो अंदर भी यहाँ पर भी जैसे पॉइंट हो, बस क्या होगा, जहां पर वो पॉइंट है वहां से कॉर्ड ड्रॉन हो रहा है, उन दोनों कॉर्ड के एंड पॉइंट्स पर टेंजेंट ड्रॉन हो रहा है, उसका मीटअप पॉइंट जो होगा उसका लोकस क्या होगा, polar. तो ए के रेस्पेक्ट में polar कौन होगा, आर, तो locus of R is the polar. और पॉइंट ए क्या होगा उसके रेस्पेक्ट में, आर के रेस्पेक्ट में pole होगा, आर के रेस्पेक्ट में पॉइंट ए क्या होगा, pole, और polar कौन होगा इसके रेस्पेक्ट में आर। तो बेसिकली ये है कि जैसे कोई Circle गिवन है, यहां से मैंने पॉइंट डाला, ठीक है, दो कट करते हुए Circle दो जगह कट किया। अब यहां पे जो टेंजेंट बनेंगे उसका क्या होगा लोकस, उसका लोकस होगा आर। आर क्या है, आर का क्या है, आर है हमारा polar with respect to this point P, ठीक है। तो आर क्या है, polar. अब polar का इक्वेशन कैसे निकालते हैं आगे बताएंगे आपको। तो बेसिकली इक्वेशन ऑफ polar कैसे निकलता है, वो same as chord of contact. क्या है, same as chord of contact. Chord of contact के सेम बराबर है। तो polar का इक्वेशन होता है t is equal to zero, यानी अगर Circle है हमारा x square plus y square is equal to a square, तो x x one plus y y one is equal to a square. अब एक्स वन और वाई वन क्या है, वो पॉइंट्स जहां से कॉर्ड डाला जा रहा है। क्या पॉइंट, जहां से कॉर्ड डाला जा रहा है वो हमारा एक्स वन वाई वन है, ठीक है। यहां से हमारा दो पॉइंट्स गुजरे और क्या हुआ, यहां पे एक पॉइंट, ये पॉइंट लोकस आया, ये क्या है, polar है। तो polar with respect to A, ये क्या है हमारा R is the locus of polar, ठीक।
तब जब भी आपको आपको पूछेगा कि इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में बताओ polar का इक्वेशन निकालो, तो t is equal to zero will be the equation of polar. ठीक है, तो polar हमारा बस इतना बेसिक जानना जरूरी है। कुछ प्रॉपर्टीज से बात आपको पढ़ के दिखा देता हूं आगे, बट आपको इक्वेशन जानना जरूरी है। कैसे होता है, same as chord of contact. देखिए अगर ये पॉइंट अंदर रहता circle के तब तो कॉर्ड ऑफ कंटैक्ट एग्जिस्ट नहीं करता, पर polar का इक्वेशन वही रहता, t is equal to zero, t is equal to zero. ठीक है, तो polar का इक्वेशन भी वही होता, t is equal to zero ही रहता। ठीक है, तो इक्वेशन ऑफ polar क्या होता है, t is equal to zero, और जिस पॉइंट से हमारा वो कॉर्ड पास कर रहा है या कॉर्ड गया है उस पॉइंट के रिस्पेक्ट में ही polar निकालते हैं। ठीक है, अब समझता हूं कि आपको polar समझ में आ गया। क्या भाई, कोई पॉइंट है, वहां से circle है गिवन है, उस पर गया एक कॉर्ड। अब कॉर्ड के एंड पॉइंट से मैंने एक ज्वाइन दो टेंजेंट ड्रॉन किए। अब जो, जो टेंजेंट जहां पे मीट करेंगे उस पॉइंट का क्या लोकस होगा, polar, उसी को polar कहते हैं। अब कुछ पॉइंट्स हैं, if the point is outside the circle then the polar and chord of contact equation is same. अगर पॉइंट आउटसाइड ऑफ circle है, जो मैंने आपको बता के दिखाया, तब क्या होगा, कॉर्ड ऑफ कंटैक्ट और polar का इक्वेशन दोनों का सेम होगा। अगर पॉइंट इनसाइड है तो कॉर्ड ऑफ कंटैक्ट तो एग्जिस्ट करता नहीं है, मगर polar एग्जिस्ट करेगा और उसका equation t is equal to zero ही होगा, x x one plus y y one minus a square is equal to zero. और अगर circle का जनरल इक्वेशन गिवन है तो, तो x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero, तब क्या होगा, x x one plus y y one plus g x plus x one plus f y plus y one plus c is equal to zero. तब ऐसे बातें होंगी। अब तीसरा क्या है, if the polar of point P with respect to a circle passes through a point Q, then the polar of point Q will pass through P, hence P and Q are conjugate points of each other. देखिए अभी इसका कुछ यूज नहीं है, कभी क्वेश्चन इससे आएगा भी नहीं मेरे को लगता है, क्योंकि इतने आगे कौन जाएगा, कॉन्जुगेट में कौन जाएगा। इसको बस एक बार मैंने लिख, लिख दिया, बस लिख दिया, अलग बात है, इसको जानना ज्यादा जरूरी है नहीं कॉन्जुगेट पॉइंट्स के बारे में। ये जब हम लोग जाते हैं मास्टर वगैरह में, बैचलर जाते हैं, आगे जाते हैं इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में, तब वो चीजें आगे और समझ में आती हैं। If O be the center of the circle, O है circle and P be any point, then OP is perpendicular to polar of P. O center है, ठीक है, और P कोई point है, तो जो P का polar होगा, P का polar मान लीजिए यहां पर होगा, वो OP के परपेंडिकुलर होगा। क्या होगा, OP के परपेंडिकुलर होगा, ऐसा कुछ होता है, ठीक है। OP पर परपेंडिकुलर होगा, क्या होगा, जो हमारा polar होगा, polar से जो line निकल रहा होगा, जो भी इक्वेशन होगा, वो किसके, किसके परपेंडिकुलर होगा, वो ओपी, यानी जो पॉइंट पी है और सेंटर को ज्वाइन करने वाला line है उसके परपेंडिकुलर होगा polar का इक्वेशन। अब polar का इक्वेशन किस फॉर्म में आता है, स्ट्रेट line के इक्वेशन में। सिंपल सी बात, टी इक्वल टू जीरो क्या है, स्ट्रेट line का फॉर्म ही है कॉर्ड ऑफ कंटेक्ट। उसके बाद if O be the centre of circle and P be any point, then if OP meet the polar of point P in Q, then OP into OQ is equal to radius का होल स्क्वायर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी आगे इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स हम लोग पढ़ेंगे, इसकी प्रूफ भी आगे चीजें, तो अभी के लिए बस इतना जान लो, ठीक है, कि polar कैसे होता है, pole क्या होता है, polar के इक्वेशन कैसे निकालते हैं, और polar का ज्योमेट्रिक मीनिंग क्या होता है। ज्योमेट्रिक मीनिंग आपको दिखाना था, वो इंपॉर्टेंट था, वो बहुत इंपॉर्टेंट था और जरूरी था भाई साहब, ठीक है, ओके। चलिए।
एक क्वेश्चन कर लीजिए। अब pole of given line with respect to a polar, इसमें तो देखिए वही है कि ऐसा कोई line, ऐसा कोई पॉइंट है पी, यहाँ से दो जा रहा है पॉइंट कॉर्ड, अब इसमें मैंने ड्रॉ किया ये टेंजेंट, तो यहाँ मीट करेंगे, इसका क्या होगा, आर polar होगा, ठीक है। अब इस आर के रेस्पेक्ट में हमारा ये पॉइंट क्या होगा, pole होगा, क्या होगा, pole होगा, ठीक है। अब pole of a given line with respect to a circle, जैसे मान लीजिए A x plus B Y plus C है, A x plus B Y plus C, ठीक है। और हम लोगों को बोल दिया कि pole of a given line with respect to circle निकालो, जानना जरूरी नहीं है, बस आपको बता रहा हूँ, ज्यादा टेंशन मत देना। तो ये किसके, इसका होगा, इसका स्लोप जो है x x one plus y y one minus a square is zero. ये Circle किस पे बात कर रहा हूँ मैं, x square plus y square is to a square पर। ऐसा Circle पे जो ये line हमारा होगा, किसका line होगा, polar का इक्वेशन आएगा, यानी लोकस ऑफ polar आएगा, तो उसके बराबर ही आएगा, क्योंकि उसके pole की बात हो रही है, इसके pole के रेस्पेक्ट में बात हो रही है, तो ये दोनों का इक्वेशन सेम आएगा। तो क्या आता है मेरा, a upon x one is equal to b upon y one is equal to c upon minus a square. तो यहाँ से क्या आता है मेरा, x one is equal to कितना आया, x one is equal to a square है ना यार, इसको कुछ और मान लो, आर स्क्वायर मान लो, आर स्क्वायर मान लो, ठीक है, आर स्क्वायर मान लो, रेडियस आर स्क्वायर, क्योंकि ए यहाँ पर भी है, तो एक्स वन कितना आ जाएगा, minus a r square by c, by c हमारा वाई वन कितना हो जाएगा, minus b r square by c. तो ये बस एक ऐसी चीज़ है जो जानना उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, पूछा भी नहीं जाएगा। बस इंपॉर्टेंट क्या है कि polar मैंने जान लिया, pole क्या होता है जान लिया, ज्योमेट्रिक मीनिंग जान ली, और polar का इक्वेशन कैसे निकलता है, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, कभी इंटरनल होगा, कभी आउटसाइड the Circle होगा, ऐसी चीज़ें हमें समझना जरूरी थी, हमने समझ लिया, जो चीज़ इंपॉर्टेंट थी वो जान लिया। अब show that the polar of a given point with respect to a circle, any of the circles, k is a variable always passes through the fixed point for any value of k. Polar of a given point, polar of a given point with respect to any of the circles, ठीक है, इन Circle से किसी भी family of Circle से बिलोंग करते हुए एनी Circle से, show that polar of the given point always passes through a fixed point for any value of k। तो बेसिकली पहले t is equal to 0 निकाल लो, तो क्या आएगा x x1, या मेरे को लोकस अगर मैं निकालना चाहता हूं polar का किसी फॉर्म में, तो मैं क्या करता हूं यहां पर, छोड़ो उसको, x x one plus y y one. अब टू जी को कैसे लिख देते हैं, जी एक्स प्लस एक्स वन, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, minus k x plus x one, ठीक है, जी जीरो टू क्या है, माइनस के, तो minus k x plus x one plus c square. तो यहाँ से क्या आ जाएगा मेरा, x x one plus y y one minus k x minus k x one plus c square is equal to zero, ये आएगा, ठीक। अब देखिए एक चीज, x x one plus y y one plus c square minus k X plus x one is equal to zero, ठीक है। ऐसे आ गया x x one plus y y one plus c square plus k into minus x minus x one is equal to zero. इस तरीके से कुछ आया, ठीक। अब देखिए ये क्या आ गया, एक L one plus K L two is equal to zero, ये क्या आ गया, एक फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस आ गया, ठीक है। अब जो हमारा दोनों लाइंस अगर इनसे बिलोंग करता हुआ, या हमारा polar का अगर कोई इक्वेशन है इनसे बिलोंग कर रहा है, इस स्ट्रेट लाइन से बिलोंग कर रहा है, तो वो कहां से पास करेगा, हमेशा इनके इंटरसेक्शन से पास करेगा। ये नहीं होता है फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस में, अगर कोई line family of straight line से बिलोंग कर रही है वो कहां से पास करेगी, इन दोनों के इंटरसेक्शन से पास करेगी। तो पहला इस line का क्या है, minus x minus x one is equal to zero, यानी एक्स क्या हो गया, माइनस एक्स वन, क्या गया एक्स माइनस एक्स वन। अब मैंने इस पे पुट कर दिया माइनस एक्स वन को, तो minus x one into minus x कितना हो गया, minus x one square plus y y one plus c square is equal to zero. तो यहां से कितना आ गया मेरा, यहां से आ गया y y one is equal to x one का whole square minus c square, यही तो आया, ठीक। तो यहां से मेरा वाई कितना आ गया, वाई आया मेरा एक्स वन का whole square minus c square by y one, ठीक है। तो एक्स कितना आ गया माइनस एक्स वन और वाई कितना आ गया एक्स वन का whole square by y one minus c square by y one. तो ऐसे कैसे पॉइंट्स आए, हमारा पॉइंट जो आया वो आया माइनस एक्स वन। तो इररेस्पेक्टिव ऑफ the के की वैल्यू कुछ भी हो, हमारा line इस पॉइंट से तो पास करेगा ही करेगा, minus x one comma x one का square minus c square x one का square by y one minus c square by y one. इस पॉइंट से तो पास करेगा ही करेगा, चाहे कुछ भी के का वैल्यू ले लो। तो हमारा कॉर्ड ऑफ कंटेक्ट जो आ रहा था, ये क्या बोलते हैं भाई, polar का जो हमारा इक्वेशन आ रहा था वो इस स्ट्रेट line से बिलोंग कर ही रहा था। तो स्ट्रेट line से बिलोंग कर रहा है तो कहां से पास करेगा, हमेशा इन दोनों के इंटरसेक्शन से पास करेगा, तभी ना वो फैमिली स्ट्रेट line से बिलोंग करेगा। तो ऐसी बातें होंगी, ठीक है। नोट करिए जल्दी से इसको। फिर एक क्वेश्चन और है, let S be the circle in the X Y plane. ये jee advanced दो अठारह का जो मैं बात कर रहा था आपका क्वेश्चन polar का, वही क्वेश्चन यहां पर है। तो let S be the circle in the X Y plane defined by the equation x square plus y square is equal to four. S circle है, x square plus y square is equal to four. Let E one E two and F one F two be the chords of S passing through the point one comma one. अब वन कॉमा वन कहां पर है ये देखना पड़ेगा। तो x square plus y square is equal to four, ऐसा Circle होगा, x square plus y square is equal to four. और वन कॉमा वन कहां से पास कर रहा होगा, इसको पुट कर लो। तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर माइनस फोर कितना आ रहा है, टू माइनस फोर आ रहा है, माइनस टू, यानी लेस देन जीरो, यानी इनसाइड होगा। कैसा है, इनसाइड। तो पहले मैं इसका डायग्राम बना लेता हूँ इस Circle का। इसको यार, इसको मैंने इधर क्यों बना लिया, मिडिल में बनाता तो सही रहता। इसको छोटा बनाओ और मिडिल में बनाओ, ठीक है, ओके। तो अब क्या बोल रहा है कि पॉइंट जीरो है हमारा one comma one, let E one and E one E two and F one F two be the chords of S passing through point P naught one comma one and parallel to x axis and y axis respectively. E one E two किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के, और वाई, और जो हमारा एफ वन एफ टू है वाई एक्सिस के पैरेलल है। तो ऐसा कुछ हमारा ठीक है, तो ये हमारा ई वन ई टू है, ई वन ई टू किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के, और एफ वन एफ टू किसके पैरेलल है, वाई एक्सिस के। ठीक है, इसको हटा दो, जो एक्स्ट्रा मटेरियल है उसको हटाओ। ये कितना आ गया मेरा F two, E one E two, F one F two. ठीक है, ओके। अब पी नॉट कहीं यहां पर होगा यार, P naught one one, one comma one यहां पर होगा। क्लियर। अब क्या बोल रहा है इस डायग्राम में, उसके बाद बोल रहा है let G one G two be the chord of S passing through P naught. G one G two एक कॉर्ड है passing through P naught and slope minus one. तो पी नॉट से पास कर रहा है जी वन जी टू, ठीक है। तो जी वन जी टू एक कॉर्ड है, पास कर रहा है हमारा कहां से, हमारा पास कर रहा है वन कॉमा वन से, और स्लोप कितना है, स्लोप है minus one. Minus one slope का मतलब वो भाई साहब ऐसा कुछ होगा, ऐसा line कुछ होगा, ठीक है, ऐसा कुछ line होगा, ऐसा कि ऐसा किस तरह का होगा बताओ, इस तरीके से होगा या हमारा ऐसा होगा स्लोप, स्लोप अगर माइनस वन होता तो ऐसा होता है ना, ठीक। इस तरीके से हमारा कुछ ये आएगा मेरा जी वन जी टू, क्या आएगा जी वन जी टू, ये हमारा कॉर्ड है, पास कर रहा है कहां से, ये हमारा पास कर रहा है पी नॉट से। उसके बाद क्या बोला इन्होंने, let the tangents to the S and E one E two meet at E three, यानी tangents at E one and E two, E one and E two पर टेंजेंट जो जा रहे हैं वो मीट कर रहे हैं ई थ्री पर। तो अब मैं क्या करता हूं, इसको ले लेता हूं येलो, यहां से मेरे टेंजेंट्स जा रहे हैं, कहां पे मीट कर रहे हैं, ई थ्री पे, ठीक है, क्लियर है इतना। उसके बाद, उसके बाद बोल रहा है tangents to S at F one and F two meet at F three, F one and F two meet at F three, तो F one and F two कौन सा है भाई, यहां पे देखिए ऐसा कुछ जा रहा होगा point, meet at F three, clear है, ठीक। अब क्या बोल रहा है उसके बाद, tangents to S at G one and G two meet at G three, तो जी वन एंड जी टू पे कहां पे मीट कर रहा है, जी थ्री पे, तो जी वन और जी टू कहां है हमारा, यहां पर है, तो जी वन से ऐसे बना लो और जी टू से ऐसा बना लो, कुछ ऐसा आएगा, ये हमारा आ गया, ठीक है, ये जी थ्री मान लो, ठीक। अब मेरे को क्या बोल रहा है कि find then points E three F three and C three G three lies on the curve, which curve पे लाई कर रहे हैं E three F three and G three. तो बेसिकली आगे क्यों, आगे जाओ भाई सब, पीछे क्यों जा रहे हो, तो क्या होगा भाई, देखिए अब जो हमारे सारे जो पॉइंट्स हैं या सारे चीजें हैं, ये देखिए एक बात बताऊं मैं आपको, अब मैं एक बात बताऊं आपको, एक चीज यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, defined by A one F two chord. अरे यार कॉर्ड्स जो है पासिंग थ्रू वन कॉमा वन है, क्या है, chords passing through one comma one. तो यहाँ पे हमने वन कॉमा वन से पास नहीं कराया था ना, तो देखिए क्या करना है, यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे हम लोग, सिर्फ एक चेंजेस कर रहे हैं। ये जो हमारा जी वन जी टू है इसको तो ले ही लो, ऐसा कुछ जी वन जी टू ऐसा कुछ ले लो, और ये यहाँ से पास करो, P naught one comma one से पास करो, ठीक है। तो ये तीनों कॉर्ड्स कहाँ से पास कर रहे हैं, मोटा मोटी इतना जान लीजिए, डायग्राम फिर से नहीं बना रहा हूं मैं, मोटा मोटी ये जान लीजिए जो हमारा P naught one comma one से ही पास कर रहा है पॉइंट, और ये क्या है कॉर्ड, ये भी कॉर्ड है, ये भी कॉर्ड है, तीनों कॉर्ड्स हैं, E one E two, F one F two and G two G one G two, ये क्या है कॉर्ड्स हैं। अब मेरे कॉर्ड्स के जो एंड पॉइंट्स हैं, यानी ई वन ई टू पे बनाया गया, ई थ्री पे मिल रहा है टेंजेंट, वैसे ही एफ वन एफ टू बनाया गया, एफ थ्री पे टेंजेंट मिल रहा है, वैसे जी वन जी टू पे बनाया गया, टेंजेंट्स कहाँ मिल रहे हैं जी थ्री पे। अगर ऐसी बात होगी तो मेरा वो जो क्या कर्व होगा वो होगा हमारा पी नॉट के रेस्पेक्ट में polar, पी नॉट के रेस्पेक्ट में polar, polar with respect to P naught. तो पी नॉट के रेस्पेक्ट में अगर polar हुआ तो हमारा इक्वेशन कैसे आएगा, t is equal to zero. अब t is equal to zero बोले तो x square plus y square is equal to four हमारा Circle का इक्वेशन है। तो क्या इक्वेशन आएगा, x x one plus y y one is equal to four. तो कितना आ जाएगा, एक्स वन वाई वन क्या है सर, वन कॉमा वन, तो आ जाएगा x plus y is equal to four. यानी ई थ्री एफ थ्री और जी थ्री कहां लाई करेगा, x plus y is equal to four पे लाई करेगा, क्योंकि वो polar ही है, polar पे ही लाई करेगा, ठीक है। इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, अच्छा क्वेश्चन था। क्या हाल चाल sir, thank you Aamir. Problems और लोकस, अब ये लास्ट टॉपिक है मेरा Circle का, जो मैं आपको तुरंत बताऊंगा। लोकस पे कैसे Circles में लोकस पे भी प्रॉब्लम्स आते हैं, तो एक क्वेश्चन करवा देता हूं आइडिया के लिए, बाकी तो पीवाईक्यूज क्वेश्चन करवाएंगे करवाएंगे, हमारा Circle हमारा खत्म हो जाएगा। तो tangents to the this circle having inclination, inclination A and B intersect at P, if cot A plus cot B is equal to zero, find locus of P. तो मैं पी को पहले मान लेता हूं एच कॉमा के, क्या मान रहा हूं एच कॉमा के। तो tangents to x square plus y square is equal to B square having inclination A and B, ठीक है। तो ए एंड बी पे अगर मीट कर रहा है हमारे टेंजेंट्स, तो पहली बार मैं टेंजेंट को कैसे ले लूंगा sir, y is equal to m x plus minus b under root one plus m square, ऐसा कुछ इक्वेशन ले लेते हैं टेंजेंट का, ठीक है, एम के फॉर्म में। अब इसको क्या कर रहा हूं, के एच कॉमा के कर दो, तो के माइनस एम एच का whole square equal to B square into one plus m square. ये आएगा ना, दोनों तरफ क्या किया मैंने, स्क्वायरिंग कर दिया और एक्स वाई की जगह एच कॉमा के पुट कर दिया। तो यहां से कितना आया, के square plus m square h square minus two m h k is equal to B square plus B square m square. यहां से कितना आ गया मेरा, एम स्क्वायर को इधर लाओ तो क्या आएगा, m square into h square minus k square minus two h k m plus k square minus b square.
ठीक है, इस तरीके से आया। अब ये चीजें आ गई। अब मेरा कॉट ए क्या होगा सर, देखिए जो दो मेरे एम है, अगर टेंजेंट दो है तो एक का टेंजेंट क्या होगा स्लोप सर, एक का स्लोप होगा हमारा टेन ए और दूसरे का स्लोप कितना होगा टेन बी, यानी एम वन और एम टू ये होंगे, होंगे, ठीक है। तो M one plus M two कितना रहा यहाँ से, two H K upon H square minus K square. तो M one plus M two कितना आ रहा है, M one plus M two आ रहा है two H K upon H square minus K square, यही तो आ रहा है, देख लीजिए। And M one M two कितना आ रहा है, एम वन एम टू आ रहा है K square minus B square by H square minus K square, तो K square minus B square, K square minus B square upon H square minus K square, यही आ रहा ना। अब cot A plus cot B अगर जीरो दे दिया, यानी one by M one plus one by M two is equal to zero अगर दे दिया है, इसका मतलब क्या है कि M one plus M two by M one M two किसके बराबर दे दिया है, जीरो के बराबर, ठीक है। तो यहां से मेरा कितना है, M one plus M two कितना है, K square minus B square by, अरे यार M one plus M two कितना है, two H K by H square minus K square by M one M two कितना है, K square minus B square by H square minus K square is equal to zero. यहाँ से देखिए एच स्क्वायर के स्क्वायर कट गया, ये उधर जाएगा मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा two H K is equal to zero, two H K is equal to zero यानी H K is equal to zero. Last में एच को क्या करना है, एक्स में और के को वाई में, तो X Y is equal to zero आया हमारा locus of that point. Locus of that point कितना आया, X Y is equal to zero. कैसे आया, सिर्फ और सिर्फ जो गिवन था उसको यूज किए। Cot A plus cot B is equal to zero यानी one by M one plus one by M two is equal to zero. क्या होता है कॉट ए क्या होता है, one by tan A, one by M one. Cot B क्या होता है, वन बाई टेन बी, तो वन बाई एम टू। इस तरीके से हमारा चीजें आ गई, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारा क्लास हो गया, हमारा Circle कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से हमारे साथ आप बने रहें। Circle का सारा लेक्चर आपका Science Eazily चैनल पर मिल जाएगा। जो भी चीजें हैं ऊपर से नीचे jee mains advance सबके लिए, बोर्ड्स के लिए आपका पूरा का पूरा क्लियरेशन हो गया है। आप जाओ क्वेश्चन बनाओ, अगर कोई डाउट्स हो तो टेलीग्राम चैनल Science Eazily पर जरूर डालिए, हम लोग जल्द से जल्द क्लियर करके देंगे। बाकी आपके फ्राइडे को पीवाईक्यूज होने वाले हैं Circles के, तो आप बने रहें उस दिन। Thank you, good bye.